हम हैं, ये धारी माता मंदिर है और हम बद्री विशाल के दर्शन करने जा रहे हैं। हर हर महादेव।
कल कल झरना सुर सुर हवा, ठंडो मीठो पानी हो। धन्य धन्य छायो मेरी देवभूमि, उत्तराखंड कूनी हो।
हेलो दोस्तों, तो आपने अगर पहला पार्ट नहीं देखा है तो फर्स्ट पार्ट देख लेना। ये सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट हमारा चंडीगढ़ से था, जो हम कल रात से निकले हुए हैं नौ बजे से जीरकपुर से, और हम श्रीनगर तक हमने फर्स्ट पार्ट ख़त्म करा क्योंकि मुझे लंबी वीडियो नहीं बनानी थी इस वजह से। एंड ये हमारा सेकंड पार्ट है जो कि श्रीनगर से अब स्टार्ट होगा और देखते हैं आगे कहाँ तक हम जाते हैं। बट अभी हम जा रहे हैं dhari devi माता के दर्शन के लिए और आपको भी दर्शन कराएंगे। और यार लाइक कमेंट शेयर करते रहो और पिछला पार्ट नहीं देखा है तो देखो और अगले पार्ट भी देखना और बहुत मज़ा आएगा। सो चलते हैं आगे की ओर।
इनी होली क्यों नी होली, इनी होली क्यों नी होली, मेरी सोंजड़िया बांध कनी होली दकु जानी। इनी होली क्यों नी होली, इनी होली क्यों नी होली।
जयपुरिया गयो ए नादान बनिए, जयपुरिया गयो ए नादान बनिए, तने ओढ़न की चतराई बनी मैं लहरियो ल्यायो ए, तने ओढ़न की चतराई बनी मैं लहरियो ल्यायो ए, हरियाला बनाओ।
सो गाइस, एक बार फिर से हम धारी माता मंदिर आ गए हैं। और एक्चुअली क्या है कि टिहरी से एक रूट है जो सीधा रुद्रप्रयाग जाता है और ये दूसरा रूट होता है मलेथा वाला, बट मैं फिर भी मलेथा वाला ही चूज़ करता हूँ श्रीनगर होके, because मैं dhari devi माता के दर्शन करने आना चाहता था। जब से मैं यहाँ पे आता हूँ तब से मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसी वजह से मैं फिर से एक बार धारी माता के दर्शन के लिए आ गया। इसलिए मैं वो वाला रास्ता चूज़ नहीं करता हूँ जो डायरेक्ट रुद्रप्रयाग जाता है, मैं वाया श्रीनगर जाता हूँ सिर्फ धारी माता के दर्शन के लिए। और जो हम एज़ यूजुअल करते हैं कि जहाँ पे हम एक्टिवा पार्क करते हैं वहीं पे अपना सामान रख देते हैं, तो आप भी सामान रख सकते हो। एक सौ एक रुपये का प्रसाद होता है, वो लो और अपना दर्शन करने आओ बिना किसी लगेज के। वहाँ पे वो का मतलब अभी तक हमारे साथ कभी गलत नहीं हुआ। मैं दो बार आ चुका हूँ, दोनों बार मैंने सामान वहीं रखे हैं, तो ऐसा कभी कुछ हुआ नहीं है। बट यह है कि इंपोर्टेड चीज़ें अपनी अपने पास कैरी कर लेना। जैसे मेरे पास जो मेरी इंपोर्टेड एसेसरीज़ है वो मैं कैरी कर लेता हूँ, बाकी कपड़े कुपड़े तो नॉर्मल चीज़ें हैं, और वॉलेट अपने पास रखता हूँ और वो वहाँ छोड़ देता हूँ। तो अब जाते हैं नीचे और आपको दिखाते हैं।
ढोले दामों की थाप मसक बाजा लगला, ढोले दामों की थाप मसक बाजा लगला। अज लगलू मंडाण भली आली रशाण, अज लगलू मंडाण भली आली रशाण।
जय धारी माता। सब पर अपनी कृपा बना के रखना प्रभु।
गुंड्या अरे ढोल को कशू ताणू दीदा पंडों बारिता कन मिसाणू। अरे तेरे दोयाल नौबत सुने हिवाल पड़ो देवी देवताणो। मठियाणा की भगवती एगे भरदारियों का खोला, मठियाणा की भगवती एगे भरदारियों का खोला। बांधों का सजिल परिवार अजीब का टोला, बांधों का सजिल परिवार अजीब का टोला। अज लगलू मंडाण भली आली रशाण, अज लगलो मंडाण भली आली रशाण। ढोल दामो मशक बाजा।
तो दोस्तों एक बार फिर आ, हम dhari devi मंदिर में आ गए हैं। आपने पहले भी देखे होंगे मेरे ब्लॉग्स में, मैं स्पेशल मलेथा श्रीनगर होके आता हूँ, डायरेक्ट रुद्रप्रयाग जाता हूँ धारी माता के लिए। और इसकी मान्यता है कि जब केदारनाथ में आपदा आई थी तो जब ये मूल स्थान से मूर्ति हटाई थी उसकी वजह से आई थी, तो ये मान्यता है इस मंदिर की। और इसीलिए हम यहाँ पे बार बार आते हैं दर्शन करने के लिए और हमें बहुत अच्छा लगता है। और धारी माता की बस ऐसी कृपा हम सब पर बनी रहे और काफ़ी मतलब सुकून मिलता है ऐसी धार्मिक जगहों में आके। तो आप भी कभी आइए और बहुत अच्छा मंदिर है, यहाँ पे दर्शन कीजिए। और ये जो हमारे उत्तराखंड की खूबसूरती है, संस्कृति है, उसका भी एक आप लुत्फ़ उठाइए। सो दोस्तों अभी हम dhari devi मंदिर में एक भैया से मिले हैं। ये यहाँ पर ही भैया है, विकास मोहन इनका नाम है। इनका भी यूट्यूब चैनल है D three adventure Vikas Mohan, description में मैं लिंक दे दूँगा। तो ये धारी देवी माता के लिए जो वीडियोस बनाते रहते हैं उनके बारे में आप क्या क्या बनाते रहते हो?
मैंने अभी व्लॉगिंग का ही शुरू किया है इसमें स्टार्टिंग, और अभी मैंने तीन वीडियो इसमें डाले हैं जिसमें dhari devi के भव्य दर्शन है और डीपली बिल्कुल मतलब ऑफ the grid जिसको बोलते हैं, पूरे अच्छे से इतिहास के बारे में, यहाँ गांव का क्या इतिहास है, dhari devi का क्या इतिहास है, दो हज़ार तेरह की आपदा में यहाँ पे क्या हुआ था, मतलब जो बहुत सारे जो यहाँ पे दर्शनार्थी जिनके मन में ये बातें रहती हैं उनका मतलब पूरा टोटली मतलब उसमें आंसर है।
हम्म हम्म तो अभी मैंने भैया का चैनल देखा और काफ़ी अच्छा एक्सप्लेन करते हैं भैया। और धारी माता के जिन जिन पे आस्था है, जो जो माता को मानते हैं, तो एक बार इनका चैनल ज़रूर देखना, क्योंकि आपको हिस्ट्री पता लगेगी क्या थी। और मैंने जो सुना है कि यहाँ पे मान्यता ये है कि जब केदारनाथ में आपदा आई थी तो उस टाइम पे मूल स्थान से मूर्ति हटाई गई, ऐसा कुछ कहा जाता है।
जी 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 एग्जैक्टली यही हुआ था यहाँ पे दो हज़ार तेरह के आपदा में ये हुआ था कि मूल स्थान जहाँ आप नया टेम्पल देख रहे हैं जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी आपने जहाँ पे दर्शन किए वो टेम्परेरी टेम्पल था, तो वो उसके ठीक तीस से पैंतीस मीटर नीचे करीब पहले
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। भैया की बात पूरी नहीं हो पाई, पता नहीं कैसे वीडियो कट हो गया था और मैं नीचे आ गया। अभी मैंने चेक किया तो पूरी वीडियो नहीं हो पाई। तो वो ये बता रहे थे कि ये जो आ, जो ये जो आपको न्यू मंदिर दिख रहा है, कंस्ट्रक्शन, न्यू कंस्ट्रक्शन, ये मंदिर था वो जहाँ पे हम अभी गए थे वो टेम्परेरी मंदिर था। तो यहाँ पर नीचे भगवान की मूर्ति थी, माता की मूर्ति थी, जो मैंने आपको पहले भी बताया, मूल स्थान से मूर्ति को उठाया गया था और उसी की बाद में केदारनाथ में वो आपदा आई थी। तो ये मान्यता है धारी माता मंदिर की। मेरा फर्स्ट व्लॉग तुंगनाथ का यहीं से स्टार्ट हुआ था, यहीं से स्टार्ट हुआ था और काफ़ी यादें हैं उस व्लॉग के साथ मेरी। आ, और वो यादें मतलब कभी मैं भूल नहीं सकता हूँ अपनी लाइफ में। तो इसीलिए जब भी मैं यहाँ पे आता हूँ वो सारी मेमोरीज़ दोबारा से रिपीट हो जाती है। तो वो यहाँ की मेमोरीज़ है, यहाँ पे वीडियो वो शूट हुआ था फर्स्ट तुंगनाथ जब मैं गया था। एंड वो जो वो पुल है, ब्रिज है, वहाँ ब्रिज में वीडियोस वगैरह बनाई थी। उस टाइम टिकटॉक चलता था, टिकटॉक वीडियोस बनाई थी। तो काफ़ी अच्छी मेमोरीज़ हैं और वो मैं कभी भूल नहीं सकता। ये देखो चप्पल में आने का नुकसान, पैर गंदे ना हो जाए रेत में, इसे <laughs> कंधा गोड़ी खेला जा रहा है। अबे बस उसकी कमर लचक जाएगी। अबे क्या ट्रैकिंग करोगे रे हेमंत, केदारनाथ चले फिर? चलो चलो जल्दी चलो, चलो उठ। <laughs>
भाई ये बंदा खाली है।
एक में इतना स्पाइसी ठोक दो कि बवासीरी हो जाए।
पॉइंट ठीक है और क्या डन सर्वे पॉइंट ठीक है।
क्यों भाई?
मैंने कहा
ये देखो रात को जाने वाले बंदे, नहीं रात को जाएंगे, रात को जाएंगे, अब पता चल रहा है रात को जाएंगे, अब पूरी हालत टाइट है, हैं? रात को जाएंगे, नहीं हम तो उठ जाते हैं।
तो उठेंगे भाई अभी भी
अभी लटक रहा था, अभी लटक रहा था जो
यार कमर कुमर दर्द होती है।
आ, रात को जाओ।
रात का सही नहीं है, हुआ है ना सही।
ये देखो रात को जाने वाले बंदों को, रात को जाएंगे, रात को,
रात को ही चले हैं फिर।
और दिन को सो जाओ।
तो दोस्तों कभी भी आते हो, सामने ये धारी माता का मंदिर है। यहाँ पे जैसे हमने अपनी पार्क करी एक्टिवा और सामान हमने यहाँ अंदर रख दिया है, तो एक सौ एक रुपये का प्रसाद लो, सामान रखो, चिल रेस्ट मारो हमारी तरह और दर्शन करो माता के।
क्या लेकर आयो रे बंदे, क्या लेकर जाएगा, क्या लेकर जाएगा, दो दिन की जिंदगी में दो दिन का मेला। क्या लेकर आयो रे बंदे, क्या लेकर जाएगा, क्या लेकर जाएगा, दो दिन की जिंदगी में दो दिन का मेला। वो कहाँ गए बलवान तीन पग धरती तोलनिया, वो कहाँ गए बलवान तीन पग धरती तोलनिया, जिनकी पड़ती धाक नहीं कोई सामने बोलनिया, निर्भय डोलनिया नर गया वो अकेला, गया वो अकेला, दो दिन की जिंदगी में दो दिन का मेला। वो छोड़ सके ना माया गिनी गिणाई न, वो छोड़ सके ना माया गिनी गिणाई न, गड़कोट है की नींव छोड़ जा चिणी चिणाई न, मेड़ी तो बनाई रे बंदा यहीं छोड़ जाएगा, यहीं छोड़ जाएगा, दो दिन की जिंदगी में दो दिन का मेला। इस जगत सराय में मुसाफिर रहना दो दिन का, इस जगत सराय में मुसाफिर रहना दो दिन का, तू झूठा करे गुमान रे भाई रे धनी और जोबन का।
सो अभी साढ़े चार हो गए हैं और यहाँ पर हमें बारिश स्टार्ट हो गई है, बूंदें पड़नी स्टार्ट हो गई है। अब बारिश की बूंदें पड़ती जा रही है, अब समझ नहीं आ रहा है, कभी वो तेज़ हो रही है कभी स्लो हो रही है। अब हमारे पास कुछ ऐसा है भी नहीं है कि हम अपने आप को ढंग से कवर कर सकें, तो गीले होने के चांसेस भी हैं। तो हम हम रिस्क लेके धीरे धीरे आगे जा रहे हैं और जहाँ पे हमें लगेगा पूछ पूछ के जा रहे हैं कि कितनी दूर पे कौन सा गाँव पड़ेगा हमें, ताकि हम उसी हिसाब से आगे चले और लगेगा बारिश तेज़ हो रही है तो वहीं पर हम रेस्ट कर लेंगे। तो देखते हैं कहाँ तक पहुँच पाते हैं अभी। बाई चांस अगर आगे तेज होगी बारिश तो फिर पंगा हो जाएगा।
आगे कुछ नहीं मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा।
है कंफर्म करते हैं भाई से, कंफर्म करते हैं कितनी दूर क्या है।
पूछो बारिश हो रही थी कि
अरे यार यहाँ तो ऐसे मौसम होता है हर टाइम, कभी छींटा पड़ जाएगा कभी
वही तो कंफर्म कर ले।
कौन सी
छोरी लक्ष्मा सुरा सुरा हौ चली साड़ी संभाला।
लौंडा सुबासा तेरे हाथ मां भल छजरा लिखिया रुमाला।
छोरी लक्ष्मा सुरा सुरा हौ चली साड़ी संभाला।
लौंडा।
गाइस लोकेशन देखो यार कितनी प्यारी है। मतलब मैंने जैसी इस लोकेशन को देखा, बारिश भी हो रही है लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए स्पेशल रुका हूँ, क्योंकि ये लोकेशन बहुत प्यारी है। ये मायापुर है। अभी हम जो अपना जोशी मठ के लिए आगे जा रहे हैं और यार ये लोकेशन इतनी बढ़िया लग रही है कि मतलब मैं क्या बताऊँ, समझ नहीं आ रहा। ये एक सोसाइटी लग रही है, जैसे आप देख रहे होंगे ये घर सा दिख रहा है, वो सामने आपको एक पोल सा दिख रहा होगा, अंकल खड़े हुए हैं। ये पोल है, ये लाइट पोल है और ये अंकल खड़े हुए हैं जहाँ पे। और ये जो आपको दिख रही है ये लाइन वाइट, ये जो पैदल चलने के लिए रास्ता बनाया हुआ है, तो ये गली टाइप में एक रास्ता बनाया हुआ है। एक घर देखो कितने खुले खुले हैं, खेत हैं, लोग यहाँ पे क्रिकेट खेल सकते हैं, अपना कुछ भी खेल सकते हैं बच्चे। और यहाँ पे काफ़ी अच्छी लोकेशन लग रही है यार ये, मतलब ऐसे लग रहा है जैसे सोसाइटी होती है, जैसे शहरों की सोसाइटी होती है, वैसे ये उत्तराखंड में सोसाइटी देखने को मिल रही है। मतलब मेरे को इतना अच्छा लगा इसको देख के, तो मुझे लगा कि यार इसको कैप्चर करें हम अपनी मेमोरी के लिए। और यार बहुत ही बढ़िया लग रहा है यार, मतलब खुले खुले घर, एक सोसाइटी, जैसे शहरों की सोसाइटियाँ होती है वो कितनी भीड़ी भीड़ी होती है, ये खुली खुली सोसाइटी और इतना बढ़िया व्यू लग रहा है। मुझे नहीं पता लग रहा कि मतलब आप इसको देख के आपको कैसा लग रहा होगा, बट जो मैं खुली आंखों से देख रहा हूँ ना, मतलब इतना अच्छा लग रहा है कि अगर सच मानो अगर आप भी इसको देखोगे तो आपको भी ये लगेगा कि काश यार यहाँ पे मेरा घर होता। यहाँ पे जैसे हमें क्रिकेट खेलने का शौक है, हम क्रिकेट खेलते हैं, जूम करके दिखा रहा हूँ, देखो वहाँ मंदिर भी है, तो मंदिर भी है, घर है, सब कुछ है। तो यार मतलब इतना अच्छा लग रहा है, काश घर होता है यहाँ पे, हम आराम से क्रिकेट खेलते, मतलब कितना मज़ा आता है यार। ये ज़बरदस्त चीज़ है ये, मतलब उत्तराखंड जन्नत है यार, जन्नत है अपने आप में। सो गाइज़ अभी हम पीपल कोटी में बहुत ही दुविधा में फंस चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे लोगों ने हमें बताया छः बजे के करीब पहुँचे, किसी ने बोला कि बद्रीनाथ माना में आपको एंट्री नहीं होगी, वहाँ पे सिर्फ लोकल को जाने दिया जाता है, कपाट भी बंद है और वहाँ पे स्नोफॉल हो रखा है। हमें ये पता था कपाट बंद है बट एंट्री नहीं होगी, इस चीज़ का कुछ आइडिया नहीं था। तो अब प्रॉब्लम ये होगी है क्या करना है, क्योंकि कल होली है, यहाँ पे कोई रूम भी नहीं दे रहा था। बड़ी मुश्किल से ये बद्रीनाथ केदारनाथ समिति है, यहाँ पे हमने रिक्वेस्ट की तो इन्होंने हमें रूम दिया है। पूरी बिल्डिंग में सिर्फ हम अकेले रह रहे हैं, बड़ी मुश्किल से रिक्वेस्ट करके उनसे रूम लिया क्योंकि कल होली है। सब बोल रहे हैं कि आपको ना कल खाना मिलेगा और ना ही पेट्रोल पंप मिलेंगे, तो आप आगे कैसे जाओगे या पीछे भी कैसे जाओगे, तो कल का पूरा दिन आपको यहीं स्टे करना पड़ेगा। बट हम टेंशन में और कल रात से हम आ, सोए भी नहीं है, तो देखते हैं आगे क्या होता है।
कोशिश तो यही है कि जैसे तैसे करके हम आगे जाएं और जहाँ पे हमने नरसिंह मंदिर में दर्शन के लिए जाना है भगवान के, वहाँ तो दर्शन करें। हाँ ये है कि माना गांव शायद हम नहीं जा पाएँ, वो कल ही पता लगेगा क्या होगा, और कल कैसे कैसे जा पाएंगे ये भी कुछ आइडिया नहीं, क्योंकि पेट्रोल पंप और खाना सब कुछ कल बंद है होली करके, और यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की भी रहता है होली में, तो देखते हैं क्या होता है। ये देखो अब यहाँ पे ये स्टार्ट हो गए अपने पत्ते पुत्ते लेके। भाई शरीफ है, भाई को ना भाभी खेलने आती है, ना देवर ना जेठानी, कुछ नहीं, तो ये सो रहे हैं। और ये रहा हमारा रूम, और सबसे बड़ी बात ये है कि रूम कितने का मिला है? तीन सौ रुपये का, मात्र तीन सौ रुपये का इतना बढ़िया रूम।
और किसने कराया? संदीप जी ने।
हाँ मे, मेरे साथ रह रह के सीख गए हैं। <laughs> ये देखो तीन सौ रुपये में इतना बढ़िया रूम, मतलब डबल बेड लगे हुए हैं, इधर भी, यार फोकस क्यों नहीं हो रहा है, हाँ इधर भी उधर भी, प्लस यहाँ पे एकदम फर्स्ट क्लास वॉशरूम है, ठीक है, सारी फैसिलिटी है। यहाँ पे आप बैठ सकते हो, टेबल है, और यहाँ पे ये पीछे कुछ खिड़की है, ज़्यादा कुछ व्यू नेचर वाला व्यू नहीं है, बट यहाँ पे ये मस्त
के पास रखी हूँ यार।
तीन सौ रुपये में कमरा,
हेलो चादर वो मिले हैं, लाइक मिले हैं
और पीपल कोटी में, हम पीपल कोटी में रुके हैं और पीपल कोटी में तीन सौ रुपये का कमरा। खाना खाया हमने,
खाना खाना दो सौ चालीस रुपये।
रुक फोन एक किलोमीटर पैदल आ गए।